अपने प्रॉब्लम को शेयर करने के लिए समकक्ष लोग होने चाहिए, क्योंकि समकक्ष लोगों से आप बेहिचक अपनी समस्या को शेयर कर सकते हैं और समकक्ष आदमी आपकी समस्या का समाधान भी अनौपचारिक तरीके से कर देगा। जैसे हमारे आपके बीच में एक औपचारिक दायरा है, कुछ चीज़ें क्लास में कुछ विद्यार्थी हो सकता है चीज़ ना समझें, पूछें भी ना, क्लास ओवर हो जाए तब भी ना पूछें, लेकिन समकक्ष लोगों के साथ चूंकि अनौपचारिक दायरा होता है, हमारे बीच तो औपचारिक हो गया, तो रास्ते में जाते समय या शाम को डिस्कस करते समय पूछ लिया, अब उसको समझ में आया है, उन्होंने बता दिया उसको। तो जो समस्या मुझसे पूछ के हल करता वो अपने समकक्ष लोगों में ही समाधान कर लिया। आफ्टर ऑल किसी भी संस्था हो, व्यक्ति हो या जो भी उसका टारगेट है, वह यह है कि प्रॉब्लम ना रहे ताकि ग्रोथ करे, और वो टीचर से पूछ करके भी हल किया जा सकता है और अपने बराबर के विद्यार्थी से भी या प्रतियोगी से भी। तो बर्नार्ड यही कहता है कि समकक्ष वाले जो होते हैं वो इनफॉर्मल होते हैं, तो आप उनसे हिचकेंगे नहीं।